और देश में एक बार फिर से कोरोना का खतरा भी बढ़ता जा रहा है। कोरोना के बढ़ते आंकड़े अब डराने लगे हैं। लगभग रोजाना 20,000 से ज्यादा कोरोना के केस सामने आ रहे हैं, जो देश के लिए एक चिंता का विषय है।
क्या फिर से लौट आया है कोरोना? क्या कोरोना कर रहा है री-अटैक? ये सवाल इसलिए क्योंकि अब फिर से कोरोना के मामले धीरे धीरे बढ़ने लगे हैं। देश में हर रोज 20,000 से ज्यादा कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं। बीते 24 घंटे की बात करें तो देश में कोरोना के 24,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक Corona Virus के नए मामले सामने आने के बाद देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या 1,13,33,000 के पार हो गई है। बीते 24 घंटे में 24,882 नए मामले सामने आए, जबकि इन्हीं 24 घंटों में 140 लोगों की कोरोना से मौत हो गई है। वहीं देश में महाराष्ट्र में एक बार फिर हालात बेकाबू होने लगे हैं। जी हां, महाराष्ट्र समेत देश के कई हिस्सों में Corona Virus ने फिर से कहर बरपाना शुरू कर दिया है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण ने केंद्र सरकार के साथ ही राज्य सरकार की चिंता को भी बढ़ा दिया है। महाराष्ट्र के कई जिलों में जहां लॉकडाउन लगा दिया गया है, वहीं पंजाब में भी कोरोना के नए मामलों में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। पंजाब के कई जिलों में नाइट कर्फ्यू लगाए जाने के बाद अब मोहाली में भी नाइट कर्फ्यू लगाने के आदेश जारी कर दिए हैं। रात 11 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक मोहाली में नाइट कर्फ्यू है।
ਹੁਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਆਪਣੀ ਕੋਰ ਗਰੁੱਪ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ, ਸਿਵਲ ਸਰਜਨ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਸੀਗੇ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡਾ ਕੜੂਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੈਵਲ 1 ਸੈਂਟਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰਾਤਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਸੀ ਐਸਐਸਪੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਸਾਡੀ ਜੁਆਇੰਟ ਟੀਮਸ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗੈਦਰਿੰਗਸ ਦੀ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ 200 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਜਾਂ ਇੰਡੋਰ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈਗੇ, ਉੱਥੇ ਚੈਕਿੰਗ ਕਰਕੇ ਚਲਾਨ ਕੱਟਣਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਲੋੜ ਹੋਏਗੀ ਐਫਆਈਆਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਵੀ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਹਦਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਤੀਜਾ ਅਸੀਂ ਇਹ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾਈਟ ਕਰਫਿਊ ਐਟਲੀਸਟ ਅਗਲੇ 10-15 ਡੇਜ਼ ਲਈ ਲਗਾ ਦਈਏ।
वहीं नागपुर में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए लॉकडाउन लगाया गया है। नागपुर में 15 से 21 मार्च तक लॉकडाउन रहेगा, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन का ऐलान किया गया तो बाजारों में लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ती नजर आईं। लोगों ने इस बात का बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया कि इससे कोरोना का संक्रमण और ज्यादा फैल सकता है। इसलिए जरूरी है कि वक्त रहते एहतियात बरतें और सुरक्षित रहें। स्पेशल डेस्क, शीनम शर्मा, Khabrain Abhi Tak.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो पेज को लाइक और शेयर करें और इसी तरह की हर वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।